चलिए अब लाइव हो चुके हैं, ठीक है दोस्तों। आज का जो टेस्ट रहेगा वो आदिकाल से संबंधित है, जिसमें हम 150 प्रश्न करेंगे, ठीक है। अगर आपके पास नोटबुक और पेन है अभी निकाल कर रखिए, क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण तथ्य भी यहाँ पर हम करेंगे। और ये क्लास जल्दी जल्दी जितने भी प्रश्न हैं हम ज़्यादा जल्दी से करेंगे, ठीक है, कम समय लेंगे और सभी जल्दी जल्दी उत्तर बताएंगे, ठीक है। चलिए शुरू शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखिए, आदिकाल नाम किस विद्वान ने दिया है? विकल्प देखिए, रामचंद्र शुक्ल, भागीरथ मिश्र, हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर डॉक्टर राम डॉक्टर नागेंद्र जी। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा आदिकाल का नाम? वेरी गुड, सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर सी के साथ, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने आदिकाल का नाम आदिकाल दिया था और रामचंद्र शुक्ल जी ने वीर गाथा काल नाम दिया था। अच्छा, अब सभी बताएं, विश्वनाथ प्रसाद जी ने क्या नाम दिया था? विश्वनाथ प्रसाद जी ने क्या नाम दिया था? जल्दी से बताएं, विश्वनाथ प्रसाद जी ने क्या नाम दिया था आदिकाल का? रामचंद्र शुक्ल जी ने तो वीर गाथा काल नाम दिया था, विश्वनाथ प्रसाद जी ने क्या? वेरी गुड, वेरी गुड, क्या नाम दिया था? वीर काल, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है, वीर गाथा काल अलग है और वीर काल अलग है। विश्वनाथ प्रसाद जी ने क्या नाम दिया है? वीर काल। अगला प्रश्न देखिए, आदिकाल का प्रथम कवि इनमें से कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विकल्प देखिए, सरहपा, पुष्पदंत, स्वयंभू या फिर चंद्रवर्धी। जल्दी से उत्तर बताएं, आदिकाल का प्रथम कवि इनमें से कौन है? वेरी गुड, सभी का उत्तर सही है, सरहपा। कौन है? सरहपा। अगला प्रश्न देखिए, राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी का प्रथम कवि किसे माना है? विकल्प देखिए, जोइंदू, सही कर लीजिएगा इसे, सरहपा, स्वयंभू या फिर पुष्पदंत। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? राहुल सांकृत्यायन जी ने हिंदी का प्रथम कवि किसे माना है? बिल्कुल सरहपा जी को माना है, ठीक है। किसे माना है? सरहपा जी को। और इनका जो समय अवधि कब तक की मानी है, जल्दी से ये भी बताएं कमेंट बॉक्स में। अगला प्रश्न देखिए, स्वयंभू द्वारा रचित रचना इनमें से कौन सी है? इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको इस प्रकार के प्रश्न मास्टर कैडर एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, अच्छे से कीजिएगा। विकल्प देखिए, महापुराण, पौनचरिम, भविष्य कहा या फिर पदावली। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? स्वयंभू द्वारा रचित रचना इसमें से कौन सी है? चार का बी, वेरी गुड। सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर बी, पहुंचरियो। अगला प्रश्न देखिए, आलाखंड के रचयिता कौन है? आलाखंड के रचयिता कौन है? दोस्तों ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जा सकता है इस बार। चंद्रबरदई, जगनिक, नरपति नाल या फिर शारंगधर। जल्दी से उत्तर बताएं क्या हो जाएगा। आलाखंड के रचयिता इनमें से कौन से हैं? आलाखंड को क्या नाम से जाना जाता है? क्या नाम से जाना जाता है? जल्दी बताएं। आलाखंड को क्या नाम से जाना जाता है? ठीक है, क्या नाम से जाना जाता है? परमाल रासो। क्या जाना जाता है? परमाल रासो। ठीक है, और यह किसने लिखा था? जगनिक जी ने। किसने लिखा था? जगनिक जी ने। नरपति नाहल ने बीसलदेव रासो लिखी थी। शारंगधर ने, शारंगधर ने हमीर रासो लिखा था और चंद्रबरदई जी ने क्या लिखा था? पृथ्वीराज रासो। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, पाहुड़ दोहा ग्रंथ के रचना किसने की है? धनपाल जी, स्वयंभू, राम सिंह या फिर जय सिंह। जल्दी से उत्तर बताएं, पाहुड़ दोहा ग्रंथ की रचना इनमें से किसने की है? विकल्प सी सभी का उत्तर आ रहा है, वेरी नाइस। पाहुड़ दोहा किसकी रचना है? राम सिंह जी की। ठीक है, किसकी रचना है? राम सिंह जी की। अगला प्रश्न देखिए, आदिकाल को वीर गाथा काल नाम किसने दिया है? ठीक है, अभी हमने किया है, तो आदि गा-, आदि काल को वीर गाथा काल किसने दिया है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। ठीक है, किसने दिया है? रामचंद्र शुक्ल जी ने। जॉर्ज ग्रियर्सन जी ने क्या नाम दिया है? चारण काल। ठीक है, चारण काल नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न देखिए, ग्यारहवीं सदी में राम सिंह जी की दोहा काव्य परंपरा में आने वाली कृति का नाम क्या है? जल्दी से उत्तर बताएं, क्या हो जाएगा? राम सिंह की दोहा काव्य परंपरा में आने वाली कृति कौन सी है? वेरी गुड, सभी का उत्तर सही जा रहा है, विकल्प नंबर डी पाहुड़ दोहा। दोस्तों अगर हम बात करें परमात्मा प्रकाश की, तो ये किसने लिखी थी? ये भी नोट कर लीजिए, जो इंदु ने। किसने लिखी थी? जो इंदु ने। ठीक है, इसे नोट कर लीजिए, जो इंदु ने लिखी थी। जो इंदु को योगिंदु नाम भी दिया गया है। ठीक है, योगिंदु मुनि नाम से भी आपको पूछा जा सकता है, इसे याद कर लीजिएगा। नेमिनाथ रासो सुमति गुनी जी के द्वारा लिखी गई थी, नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, शालिभद्र सूरी को हिंदी का प्रथम कवि किसने माना है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाने वाला प्रश्न है, ठीक है। जल्दी से उत्तर चुने, गणपति चंद्र गुप्त, डॉक्टर नागेंद्र शुक्ल जी या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी। शालिभद्र सूरी को हिंदी का प्रथम कवि किसने माना है? जल्दी से उत्तर बताएं। वेरी गुड, सभी का उत्तर क्या जा रहा है? विकल्प नंबर ए के साथ गणपति चंद्र गुप्त जी। और दोस्तों शालिभद्र सूरी जी को दशरथ ओझा ने भी, ठीक है, ये नोट कर लीजिए, दशरथ ओझा जी ने भी क्या माना है? पहला कवि माना है। किसे माना है? शालिभद्र सूरी जी को। और माता प्रसाद, माता प्रसाद गुप्त जी ने भी, ठीक है, माता प्रसाद गुप्त जी ने भी इन्हें प्रथम कवि माना है। और बताएं अब्दुल, चलिए हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कौन सा पहला कवि माना है? मैंने इसका उत्तर ही बता दिया, ठीक है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जी ने पहला कवि किसे माना है? तो इन्होंने माना है अब्दुल रहमान जी को। किसको माना है? अब्दुल रहमान जी को। नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न देखिए, चारण काल किस काल का दूसरा नाम है? जल्दी से उत्तर बताएं, चारण काल किस काल का दूसरा नाम है? जल्दी से बताएं। अध्ययमान, बिल्कुल अब्दुल रहमान को अध्ययमान भी कहा जाता है। जल्दी से बताएं, चारण काल का दूसरा नाम कौन सा है? आदिकाल। चारण काल नाम किसने दिया था? डॉक्टर ग्रियर्सन और रामकुमार वर्मा जी ने। अगला प्रश्न देखिए, उपदेश रसायन के रचयिता इनमें से कौन है? जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? उपदेश रसायन के रचनाकार इनमें से कौन है? अमीर खुसरो, जिनदत्त सूरी, शालिभद्र सूरी या फिर जिन विजय। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? उपदेश रसायन के रचयिता इनमें से कौन है? वेरी गुड, सभी का उत्तर सही जा रहा है, विकल्प नंबर बी जिनदत्त सूरी। दोस्तों अगर बात करें अमीर खुसरो की, तो इन्होंने खालिक बारी और दो सुखने नाम से रचना रची थी, जो कि महत्वपूर्ण है एग्जाम की दृष्टि से। शालिभद्र सूरी जी ने भरतेश्वर बाहुबली रास लिखा था। अगर बात करें जिन विजय सेन जी की, तो इन्होंने रेवंतगिरी लिखा था, ठीक है, इसे नोट कर लीजिए, रेवंतगिरी नाम से रचना की थी, ठीक है, रेवंतगिरी रास नाम से इन्होंने रचना की थी, ठीक है, जिन विजय मुनि जी ने, जिन विजय सेन जी ने, ठीक है, इसे सही कर लीजिएगा, जिन विजय सेन जी ने कौन सी रचना लिखी थी? रेवंतगिरी रास। अगला प्रश्न देखिए, हिंदी में लिखने वाला प्रथम मुसलमान कवि कौन सा है? जल्दी से उत्तर बताएं, हिंदी में लिखने वाला प्रथम मुसलमान कवि कौन सा है? अमीर खुसरो हैं, जायसी है, अब्दुल रहमान है या फिर उस्मान जी। जल्दी से उत्तर बताएं। सभी का उत्तर आ रहा है अब्दुल रहमान। अब्दुल रहमान का अन्य नाम क्या है? जल्दी से ये भी बताएं।
अब्दुल रहमान का उपनाम जो अन्य नाम है वो क्या है, जल्दी से बताएं। इन्हें क्या कहा जाता है? अध्ययमान, ठीक है, अध्ययमान कहा जाता है। जायसी की रचना बताएं, जायसी ने क्या लिखा था? पद्मावत। क्या लिखा था? पद्मावत, ठीक है। जायसी ने क्या लिखा था? पद्मावत रचना की थी। उस्मान की चित्रावली, उस्मान की चित्रावली और अब्दुल रहमान ने संदेश रासक रचना लिखी थी, ठीक है, नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, हिंदी साहित्य की प्रथम रचना इनमें से कौन सी है? इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट इस प्रकार का ही प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। श्रावकाचार, पृथ्वीराज रासो, चंद छंद वर्णन की महिमा या फिर रानी केतकी की कहानी। जल्दी से उत्तर दे। वेरी गुड आंसर, सभी का सही जा रहा है, श्रावकाचार, ठीक है। कब लिखी गई थी? 933 ईस्वी में, ठीक है। पृथ्वीराज रासो किसके द्वारा लिखी गई थी? चंद्र बरदई के द्वारा। किसके द्वारा? चंद्र बरदई जी के द्वारा। अगर बात करें चंद छंद वर्णन की महिमा, यह भी प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये किसने लिखी थी? गंग कवि ने। किसने? गंग कवि ने, ठीक है। रानी केतकी की कहानी किसने लिखी थी? इंशा अल्लाह खान ने। किसने? इंशा अल्लाह खान जी ने, ठीक है। इसे नोट कर लीजिए, काफी महत्वपूर्ण है। वेरी गुड, गंग कवि। चलिए अगला प्रश्न देखिए, भरतेश्वर बाहुबली रास के रचयिता इनमें से कौन है? जल्दी से उत्तर बताएं। सही उत्तर क्या हो जाएगा? विकल्प चुनिए जल्दी से, ए बी सी डी, कौन सा उत्तर हो जाएगा? वेरी गुड, सभी का उत्तर जा रहा है विकल्प नंबर सी की तरफ, शालिभद्र सूरी जी। अगला प्रश्न देखिए, वर्ण रत्नाकर के रचयिता कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, जल्दी से उत्तर बताएं। वर्ण किसके पास है? ठीक है, रतन, रतन सबसे ज्यादा किसके पास है? ठीक है, रत्न किसके पास है? ठाकुर जी के पास। सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर बी, ज्योतिश्वर ठाकुर। क्या उत्तर हो जाएगा? ज्योतिश्वर ठाकुर जी की। रोड़ा कवि जी के द्वारा कौन सी रचना लिखी गई थी? जल्दी से बताएं। रोड़ा कवि जी के द्वारा कौन सी रचना लिखी गई थी? राउल वेल। राउल वेल जो रचना थी वो रोड़ा कवि जी के द्वारा लिखी गई थी। अगला प्रश्न देखिए, मैथिली का कवि इनमें से कौन है? इंपॉर्टेंट है, एज it is आपको प्रश्न पूछा जाता है। सही उत्तर चुनिए, क्या हो जाएगा? विद्यापति, देवसेन, जोइंदू या फिर स्वयंभू। जल्दी से उत्तर बताएं क्या हो जाएगा। वेरी गुड, बिल्कुल सही उत्तर चुन रहे हैं आप सभी। विकल्प ए सही हो जाएगा, विद्यापति। दोस्तों आपने अगर ये सभी प्रश्न अच्छे से कर लिए तो आदिकाल में जो आपको पांच छह प्रश्न पूछे जाते हैं आदिकाल में मास्टर कैडर एग्जाम या अन्य टीजीटी पीजीटी सभी एग्जाम में, आप कंफर्म है आदिकाल से संबंधित तो एक भी प्रश्न गलत नहीं करके आओगे। अगला प्रश्न देखिए, सुमेलित कीजिए, जल्दी से देखिए, जगनिक ने कौन सी रचना लिखी थी? जल्दी बताएं, जगनिक जी के द्वारा लिखी गई रचना कौन सी थी? परमाल रासो। विद्यापति जी के द्वारा कौन सी रचना लिखी गई थी? पदावली। अमीर खुसरो जी के द्वारा कौन सी लिखी गई थी? दो सखुने। और स्वयंभू के द्वारा कौन सी लिखी गई थी? पहुंचरी। ठीक है, इसे अच्छे से कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चार प्रश्न आपको एक ही प्रश्न में मिल गए हैं। अगला प्रश्न देखिए, शुक्ल जी के अनुसार आदिकाल का समय क्या है? सभी को पता होना चाहिए, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखिए आदिकाल का समय शुक्ल जी ने क्या माना है। सी सी अठारह का C, very good very good. सही उत्तर क्या हो जाएगा? विकल्प नंबर सी, एक हजार पचास से तेरह सौ पिचहत्तर विक्रमी संवत। अगला प्रश्न देखिए, आदिकाल को संक्रम का सं, संक्रमण काल की संज्ञा किसने दी? जल्दी से बताएं, आदिकाल को संक्रमण काल की संज्ञा किसने दी? सही उत्तर क्या हो जाएगा? विकल्प नंबर ए, राम लेखावन पांडे। सभी का बिल्कुल सही उत्तर आ रहा है। अच्छा बताएं, मोहन अवस्थी जी ने क्या नाम दिया था? जल्दी से बताएं मोहन अवस्थी जी का भी। इन्होंने नाम दिया था आधार काल। क्या नाम दिया था? आधार काल। नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, गणपति चंद्रगुप्त जी ने प्रारंभिक काल नाम दिया था, या फिर शून्य काल भी कई बार दिया जा सकता है। ठीक है, प्रारंभिक काल और शून्य काल। अच्छा अब सभी बताएं, डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल जी ने क्या नाम दिया था? आदिकाल को डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल जी ने क्या नाम दिया था? शून्य काल, रुपिंदर कौर जी, बिल्कुल गणपति चंद्रगुप्त जी ने दिया था। डॉक्टर रसाल जी ने क्या नाम दिया था? जल्दी से बताएं, बहुत ज्यादा टफ प्रश्न है। प्रारंभिक, शिशुकाल, रसाल जी ने कलाकाल, जयकाल, वेरी गुड। किसने दिया है जयकाल? क्या नाम दिया है? डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल जी ने जयकाल नाम दिया है, जय काव्य काल। ठीक है, इसे सही कर लीजिए, जय काव्य काल नाम इन्होंने आदिकाल को दिया है। अगला प्रश्न देखिए, श्रावकाचार के रचयिता कौन है? श्रावकाचार के रचयिता कौन है? जोइंदु, राम सिंह, देवसेन, शालिभद्र सूरी जी। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? श्रावकाचार के रचयिता इनमें से कौन से हैं? सही उत्तर क्या हो जाएगा? विकल्प number C, very good, Devsen ji. अगला प्रश्न देखिए, राहुल वेल कृति है, क्या है जी? खंड काव्य है, गद्य काव्य है, काव्य है या फिर चंपू काव्य है? जल्दी से उत्तर चुने, एग्जाम में आपसे ये प्रश्न पूछा भी गया है। ठीक है, जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा?
वेरी गुड, सभी का उत्तर आ रहा है विकल्प नंबर डी चंपू काव्य। अब बताएं चंपू काव्य कौन सा होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। एग्जाम में इसी टाइप का प्रश्न आया था कि चंपू काव्य किस प्रकार का होता है। गद्य पद्य मिश्रित जो काव्य होता है वो कौन सा होता है? चंपू काव्य होता है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न देखिए, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी का प्रथम कवि किसे माना है? जल्दी से बताएं, स्वयंभू, अब्दुल रहमान, पुष्य या फिर गंग कवि। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने हिंदी का प्रथम कवि किसे माना है? वेरी गुड, सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर बी के साथ अब्दुल रहमान। दोस्तों आपसे इस प्रकार का प्रश्न पूछा ही पूछा जाता है कि इस कवि ने किसे पहला कवि माना है, ठीक है, या कि, किसने इसे पहला कवि माना है। अच्छा, स्वयंभू को किसने माना है? स्वयंभू को माना है राम कुमार जी ने। ठीक है, राम कुमार वर्मा जी ने पहला कवि किसे माना है? स्वयंभू को माना है। पुष्य को किसने माना है? शिव सिंह सरोज जी ने माना है। ठीक है, जिन्होंने शिव सिंह सेंगर नाम से रचना लिखी थी, और शिव सिंह सेंगर जी ने माना है जिन्होंने शिव सिंह सरोज नाम से रचना की थी। ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा, शिव सिंह सेंगर जी ने पुष्य को प्रथम कवि माना है। अगला प्रश्न देखिए, ग्रियर्सन के अनुसार आदिकाल की समय अवधि क्या है? जल्दी से उत्तर चुने। अब देखते हैं इसमें सही उत्तर कौन चुनता है। सी उत्तर, क्या ये सी उत्तर जो बता रहे हैं ये बिल्कुल सही उत्तर दिया गया है? जल्दी बताएं, क्या यह सही उत्तर दिया गया है? 700 ईस्वी से 1400 ईस्वी। ठीक है, इसे नोट सही कर लीजिए, ये विक्रमी संवत है। ठीक है, 700 विक्रमी संवत से 1400 विक्रमी संवत। ठीक है, सही कर लीजिए इसे। अगला प्रश्न देखिए, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने संधि काल के अंतर्गत किस साहित्य का विवेचन किया है? जल्दी से बताएं, संधि काल में किस साहित्य का विवेचन किया है? जल्दी बताओ। 24 मार्क प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? विक्रमी संवत। वेरी गुड, जल्दी से बताएं क्या इसका सही उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर डी, सिद्ध एवं जैन साहित्यों का संधि काल में समावेश किया है। अगला प्रश्न देखिए, किस विद्वान ने अपने इतिहास ग्रंथ में अपभ्रंश साहित्य को हिंदी साहित्य से अलग मानकर उसे पूर्व पीठिका के रूप में सम्मिलित किया है? रामकुमार वर्मा, शुक्ल जी, मिश्र बंधु या फिर सिंह सिंह सेंगर जी। जल्दी से उत्तर बताएं क्या हो जाएगा। किस विद्वान ने अपने इतिहास ग्रंथ में अपभ्रंश साहित्य को हिंदी साहित्य से अलग माना है? वेरी गुड, सभी का उत्तर सही जा रहा है विकल्प नंबर बी के साथ, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। अगला प्रश्न देखिए, निम्न रचनाओं में निम्न रचनाओं को कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। चलिए इसका उत्तर मैं आपको बताता हूं, ठीक है। सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर बी, कुवलयमाला, राहुल बेल, उक्ति व्यक्ति प्रकरण तथा कीर्तिलता। अब इसे भी नोट कीजिए, कुवलयमाला किसकी रचना है? तो उघोतन कवि की है, ठीक है, इसे नोट कर लीजिए, ठीक है। राहुल वेल किसकी है? रोड़ा कवि जी की है। उक्ति व्यक्ति प्रकरण किसकी है? दामोदर दास की। तथा कीर्तिलता किसकी है? विद्यापति जी की। नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न देखिए, सिद्धों की साधना में शून्य का पूरक क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा भी गया है। सिद्धों की साधना में शून्य का पूरक क्या है? जल्दी से उत्तर बताएं। ब्रज, अग्नि, चित्र या फिर ज्ञान। जल्दी से उत्तर दें। 27 नंबर का D D D D, very good. सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर डी, ज्ञान। अच्छे से कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है ये। अगला प्रश्न देखिए, आदिकाल को बीज वपन नाम किसने दिया है? यह भी परीक्षा में आपसे पूछा गया है, ठीक है, मास्टर कैडर परीक्षा में यह प्रश्न पूछा गया है। आदिकाल को बीज वपन नाम किसने दिया था? किसने दिया था? विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने। अगला प्रश्न देखिए, आत्मबोध किसकी रचना है? इंपॉर्टेंट है, आत्मबोध किसकी रचना है? जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर ए के साथ गोरखनाथ जी की, ठीक है, किसकी है? गोरखनाथ जी की। और दोस्तों आत्मबोध, आत्मबोध जो रचना शंकराचार्य के द्वारा भी लिखी गई थी, ठीक है, शंकराचार्य के द्वारा भी लिखी गई थी। ये लघु काव्य लिखा था इन्होंने, ठीक है, लघु ग्रंथ, ठीक है, क्या लिखा था? लघु ग्रंथ लिखा था शंकराचार्य जी ने भी, इसे भी नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न देखिए, उस समय जैसे गाथा कहने से प्राकृत का बोध होता था, वैसे ही दोहा कहने से अपभ्रंश या प्रचलित काव्य भाषा का पद्य समझा जाता था। कथन किस विद्वान का है? जल्दी से उत्तर बताएं। हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामकुमार वर्मा, शुक्ल जी या फिर मोतीलाल मोनारिया जी। दोस्तों अगर कथन आते हैं, ठीक है, आपका इसमें तुक्का भी लग जाता है, क्योंकि ज्यादातर शुक्ल जी के द्वारा ही कथन परीक्षा में पूछे जाते हैं, या फिर शुक्ल या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के, ठीक है, आप इन्हें नोट कर लीजिए। शुक्ल या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी में से ही आपको इस प्रकार के कथन पूछे जाएंगे मास्टर कैडर एग्जाम में। अगला प्रश्न देखिए, विद्यापति ने कीर्ति लता की रचना किस भाषा में की है? जल्दी बताएं। कीर्ति लता, कीर्ति पताका, इन दोनों की रचना एक जैसी भाषा में हुई है। कौन सी भाषा है? विकल्प नंबर सी सही हो जाएगा, अवहट। वेरी गुड। अगला प्रश्न देखिए, किस ग्रंथ में बनारस और आसपास के संस्कृति और भाषा पर अच्छा प्रकाश पड़ता है और उस युग के काव्य रूपों के संबंध में थोड़ी बहुत जानकारी मिलती है? तो कौन सा है ये? उक्ति व्यक्ति प्रकरण है, वर्ण रत्नाकर, कीर्तिलता या फिर राउल बेल। जल्दी से बताएं किस ग्रंथ में बनारस और उसके आसपास की संस्कृति भाषा का ज्ञान मिलता है? सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर ए के साथ, उक्ति व्यक्ति प्रकरण। ठीक है, क्या हो जाएगा? बत्तीस का सही उत्तर जाएगा उक्ति व्यक्ति प्रकरण। अगला प्रश्न देखिए, सबसे पहले चौपाई और दोहे की परंपरा का प्रयोग किसने किया था? जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? सभी का उत्तर जा रहा है विकल्प नंबर बी के साथ, Prince gamer C, A C C C C. जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? सबसे पहले चौपाई और दोहे का प्रयोग किसने किया था? शरहप्पा जी ने। किसने किया था? सरहप्पा जी ने। अगला प्रश्न देखिए, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने रासो शब्द की उत्पत्ति मानी है, तो किससे मानी है? रासो से, रसायन से, रासुई से या फिर रासक से? जल्दी चुने। चौंतीस का जल्दी उत्तर बताएं, क्या हो जाएगा? वेरी गुड, विकल्प नंबर डी रासक से। अगला प्रश्न देखिए, किस रासो ग्रंथ के अध्याय या खंडों का विभाजन समय के अनुसार हुआ है? एग्जाम में ये प्रश्न पूछा गया है, ठीक है, परीक्षा में प्रश्न पूछा गया है, जल्दी से उत्तर बताएं क्या हो जाएगा? किस रासो ग्रंथ में अध्याय या खंडों का विभाजन किया है, किसमें? समय में। तो सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर डी के साथ, पृथ्वीराज रासो में। ठीक है, कितने समय है इसमें ये भी बताएं, 69, ठीक है, उनहत्तर समय दिए गए हैं इसमें। अगला प्रश्न देखिए, बोध गान और दोहा किसकी रचनाओं का संग्रह है? जल्दी बताएं, बोध गान और दोहा किनकी रचनाओं का संग्रह ग्रंथ है? सिद्धों की, नाथों की, जैनों की या फिर संतों की? जल्दी से 36 प्रश्न का उत्तर बताएं। सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर ए, वेरी गुड, सिद्धों की। बोध गान और दोहा का संपादन किसने किया था यह भी बताएं, किसने प्रकाशित करवाया था? प्रकाशित किसने करवाया था यह भी नोट कीजिए, हर प्रसाद जी ने। ठीक है, हर प्रसाद शास्त्री जी ने प्रकाशित करवाया था। अगला प्रश्न देखिए, आदिकाल में हिंदी कवि को अभिमान मेरु की संज्ञा दी गई है, किसे अभिमान मेरु की संज्ञा दी गई है? जल्दी से बताएं। सैंतीसवें प्रश्न का उत्तर बताएं, क्या हो जाएगा?
पुष्पदंत जी को। वेरी गुड, किसे दी गई है? पुष्पदंत जी ने अपने आप को अभिमान मेरु कहा था। अगला प्रश्न देखिए, भविष्यत कहा के रचनाकार कौन है? ज्यादातर परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है, जल्दी उत्तर बताएं। भविष्य कहा के रचनाकार कौन है? सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर ए के साथ, धनपाल जी। अगला प्रश्न देखिए, संदेश राशक की रचना विधा है। ठीक है, संदेश राशन की राच, अ, संदेश राशक की रचना विधा क्या है? जल्दी से उत्तर चुने। उनतालीसवें प्रश्न का क्या हो जाएगा? महाकाव्य, आख्यानात्मक गीति, खंड काव्य या फिर वीरगति। जल्दी से उत्तर चुने। सभी का उत्तर जा रहा है विकल्प नंबर सी। वेरी गुड, खंड काव्य है। ठीक है, नोट कर लीजिए। और इसमें कितने छंद दिए गए हैं? 223 छंद दिए गए हैं। नोट कर लीजिए कितने छंद दिए गए हैं, 223 छंद दिए गए हैं। और ये किस प्रकार का काव्य है? विरह काव्य है। ठीक है, किस प्रकार का काव्य है ये? विरह काव्य है। और कितने प्रक्रमों में विभाजित है? तो ये 3 प्रक्रमों में विभाजित है। ठीक है, इसे भी नोट कर लीजिएगा। सिद्धों की भाषा को संध्या भाषा नाम किसने दिया? जल्दी से उत्तर चुने। हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य शुक्ल, मुनिदत्त तथा अदवर्ज या फिर ग्रियर्सन। जल्दी से उत्तर चुने। ज्यादातर ये प्रश्न गलत करके आते हैं। ठीक है, जल्दी से बताएं। ठीक है, सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर सी। ठीक है, मुनिदत्त और अद्यव्रज ने सिद्धों की भाषा को सांध्या भाषा नाम दिया था। अगला प्रश्न देखिए, नागरी प्रचारणी सभा द्वारा प्रकाशित पृथ्वीराज रासो के बृहद संस्करण में कितने समय या खंड हैं? जल्दी से बताएं। बृहद संस्करण में कितने संस्करणों में विभाजित है पृथ्वीराज रासो? चार में। ठीक है, कितने में है? चार में है, बिल्कुल ठीक है। कितने हैं? उनहत्तर। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, पृथ्वीराज रासो से संबंधित वीडियो भी चैनल पर अपलोड है, वहां पर डिटेल में पृथ्वीराज रासो से संबंधित हर एक तथ्यों को बताया गया है, आप उसे भी देख सकते हैं, आपको एक एक चीज अच्छे से समझ आ जाएगी। अगला प्रश्न देखिए, हिंदी का प्रथम महाकाव्य चंद्रवरदई किस काव्यकार चंद्रवरदई किस राजा के आश्रित थे? किस राजा के आश्रित थे? पृथ्वीराज चौहान जी के। किसके? पृथ्वीराज चौहान जी के। वेरी गुड। अगला प्रश्न देखिए, मेघदूत और संदेश राशक के संदेश परंपरा किस ग्रंथ में मिलती है? पृथ्वीराज रासो में, प्रमाल रासो, बीसलदेव रासो या फिर कीर्तिलता? जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? मेघदूत और संदेश राशक की संदेश परंपरा किस ग्रंथ में मिलती है? चौतालीसवें प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? वेरी गुड, बीसलदेव रासो, इसको सही कर लीजिएगा, ठीक है, बीसलदेव रासो में ये परंपरा मिलती है। अगला प्रश्न देखिए, विद्यापति ने कीर्तिलता की रचना किस संवाद में की थी? ठीक है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये प्रश्न भी आपसे पूछा गया है। भृंग भृंगी संवाद, सुख सुखी संवाद, प्रेम प्रेमिका संवाद या फिर उद्धव गोपी संवाद। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? वेरी गुड, सभी का उत्तर सही जा रहा है, विकल्प नंबर ए, भृंग भृंगी संवाद। ठीक है, भृंग भृंगी संवाद किसने कहा था ये भी बता दीजिए। कीर्ति लता को भृंग भृंगी संवाद किसने कहा था ये भी बता दीजिए कमेंट बॉक्स में। अगला प्रश्न देखिए, सिद्ध साहित्य के विषय में कौन सा कथन सत्य नहीं है? अब देखिए विकल्प देखिए, सिद्ध साहित्य का झुकाव सहज साधना की ओर था, बिल्कुल था। सिद्ध साहित्य के प्रथम कवि सरहप्पा हैं, बिल्कुल। सिद्ध साहित्य की रचना चर्या पदों और दोहों में हुई थी, ये भी बिल्कुल सही है। और सिद्ध साहित्यों का प्रणय पिंगल भाषा में हुआ था, ये गलत है, ठीक है, ये गलत है। किस भाषा में हुआ था सिद्ध साहित्यों का? ठीक है, सिद्धों की जो भाषा किस प्रकार की मानी जाती थी? उल्टबासी भाषा मानी जाती थी, है ना। देश भाषा, बिल्कुल देश भाषा भी मानी जाती थी। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना इनमें से कौन सी है? खुमान रासो, जय मयंक जस चंद्रिका, भरतेश्वर बाहुबली रास या फिर ढोला मारू रा दुहा। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना इनमें से कौन सी है? कौन सी है? भरतेश्वर बाहुबली रास। कौन सी है? भरतेश्वर बाहुबली रास किसके द्वारा लिखी गई थी ये भी बता दीजिए। अगला प्रश्न देखिए, चारण साहित्य किस साहित्य का दूसरा नाम है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपसे कंफ्यूज करने के लिए आपको इस प्रकार के प्रश्न दिए जाएंगे। चारण साहित्य किस साहित्य का दूसरा नाम है? सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य, जैन साहित्य या फिर रासो साहित्य। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? चारण साहित्य किस साहित्य का दूसरा नाम है? वेरी गुड, सभी का सही उत्तर जा रहा है विकल्प नंबर डी, रासो साहित्य। अगला प्रश्न देखिए, कोल ज्ञान निर्णय के रचनाकार इनमें से कौन है? कोल ज्ञान निर्णय, जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? गोरखनाथ, मच्छेंद्रनाथ जो कि गोरखनाथ जी के गुरु थे, गोपीचंद या फिर जलंधरपा। 49 का सही उत्तर क्या हो जाएगा? वेरी गुड, मच्छेंद्रनाथ जी, ठीक है, मत्स्येंद्रनाथ और मच्छेंद्रनाथ दोनों ही इनके नाम दिए जा सकते हैं, ठीक है।
अगला प्रश्न देखिए, मच्छेंद्र नाथ के पूजा या उपासना का नाम क्या था? मच्छेंद्र, पीपली देव, विष्णु शर्मा या फिर मतिशेंद्र। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? पूजा या उपासना का नाम क्या था? वेरी गुड, सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर बी के साथ, पिपलिश देव। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, यह प्रश्न आपने बिल्कुल नहीं छोड़ना है। देसिल बैना सबजन मिठा ते तेंसन जपो अवहट्टा, मोस्ट इंपोर्टेंट पंक्तियां हैं, गोरखनाथ जी की हैं, अमीर खुसरो की है, या फिर विद्यापति या फिर लुईपा। जल्दी से उत्तर चुने। वेरी गुड, बहुत बढ़िया तरीके से उत्तर दे रहे हैं आप सभी। क्या हो जाएगा सही उत्तर? विकल्प number C Vidyapati. Very good. अगला प्रश्न देखिए, चौदहवीं शताब्दी का समय जिसे हिंदी का आदिकाल कहते हैं, भाषा की दृष्टि से अपभ्रंश का बढ़ाव है, यह कथन किस विद्वान का है? जल्दी से उत्तर चुने। हजारी प्रसाद द्विवेदी, भोला शंकर व्यास, रामचंद्र शुक्ल या फिर भोलानाथ तिवारी जी। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों, मैंने आपको बताया था जो कथन है या तो शुक्ल जी के होंगे या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के होंगे, ठीक है। तो भोला शंकर व्यास को तो मारे गोली यहां से भी और तिवारी जी को भी, ठीक है। अब इन दोनों में से चुने, क्या हो जाएगा? ठीक है, दसवीं से चौदहवीं शताब्दी का समय जिसे हिंदी का आदिकाल कहते हैं, भाषा की दृष्टि से अपभ्रंश अपभ्रंश का ही बढ़ाव है। वेरी गुड तनु जी, क्या उत्तर हो जाएगा? विकल्प नंबर ए हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। अगला प्रश्न देखिए, किस विद्वान ने पुष्य को हिंदी का प्रथम कवि माना है? जल्दी से उत्तर बताएं। ग्रियर्सन और शिव सिंह सेंगर, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर डॉक्टर नागेंद्र जी। जल्दी से उत्तर चुने। पुष्य को हिंदी का प्रथम कवि किसने माना है? वेरी गुड, सभी का उत्तर सही जा रहा है, विकल्प नंबर ए ग्रियर्सन और शिव सिंह सेंगर जी ने। रामचंद्र शुक्ल जी ने किसे माना है? कुतुबन को माना है, ठीक है। पहली रचना किसे माना है शुक्ल जी ने? मृगावती को माना है, ठीक है। अच्छे से याद कर लीजिएगा। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने किसे माना है? अब्दुल रहमान जी को। अगला प्रश्न देखिए, डॉक्टर रामकुमार वर्मा के अनुसार आदि काल में हिंदी का प्रथम कवि कौन है? जल्दी से बताएं, एग्जाम में पूछे जाने वाला प्रश्न है। चुरंजा, सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर बी स्वयंभू। डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी ने आदि काल में हिंदी का पहला कवि किसे माना है? स्वयंभू जी को माना है। वेरी गुड। अगला प्रश्न देखिए, कवि सरहपा का समय राहुल सांकृत्यायन जी ने क्या निश्चित किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा?
कवि सरहप्पा का समय राहुल सांकृत्यायन जी ने क्या निश्चित किया है? वेरी गुड, सभी का उत्तर सही जा रहा है, विकल्प नंबर सी सात सौ उनहत्तर ईस्वी का। अगला प्रश्न देखिए, अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा गया है? जल्दी से उत्तर चुनिए। विकल्प नंबर क्या हो जाएगा छिपंजा का? अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा गया है? वेरी गुड, विकल्प नंबर सी स्वयंभू जी को। किसे कहा गया है? स्वयंभू जी को। अगला प्रश्न देखिए, नाद न बिंदु न रवि न शशि मंडल काव्य पंक्ति किस कवि की है? सरहप्पा, विरूपा, डोम्बिपा या फिर गोरखनाथ जी की। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? अठावन प्रश्न का सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर ए सरहप्पा जी। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, बहुत कठिन है डगर पनघट की, कैसे मैं घर जाऊं मधवा से मटकी, पनिया भरन को मैं जो गई थी, दौड़ झपट मोरी मटकी पटकी। प्रस्तुत काव्य पंक्ति के रचनाकार कौन है? जल्दी से उत्तर चुने, भारतेंदु, हरिओम जी, खुसरो जी या फिर रसखान जी। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? वेरी गुड, अमीर खुसरो जी, बहुत अच्छे, विकल्प सी सही हो जाएगा, अमीर खुसरो जी। अगला प्रश्न देखिए, हिंदी मुक्तक काव्य परंपरा का सबसे प्रिय छंद जो आदिकालीन साहित्य की देन है वह कौन सा है? चौपाई है, दोहा, सोरठा या फिर रोला। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? कौन सा है? वेरी गुड, विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, दोहा। अगला प्रश्न देखिए, चौपाई के बीच दोहा की धत्ता देकर प्रबंध लेखन की परंपरा की शुरुआत किसने की थी? विकल्प देखिए, स्वयंभू, देवसेन, सरहप्पा या फिर तुलसीदास। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? चौपाई के बीच दोहा को धत्ता देकर प्रबंध लेखन की परंपरा की शुरुआत किसने की थी? किसने की थी? विकल्प ए स्वयंभू जी ने। अगला प्रश्न देखिए, भोला शंकर व्यास ने किस कवि की तुलना माघ से करना उचित समझा है? विकल्प देखिए, स्वयंभू, पुष्पदंत, राम सिंह या फिर देवसेन। जल्दी से उत्तर बताएं, भोला शंकर व्यास जी ने किस कवि की तुलना माघ से करना उचित समझा है? सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर बी पुष्पदंत जी को। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर तिरसठ है, पाहुड़ दोहा का अर्थ क्या है? दोहों की माला, दोहों का संग्रह, दोहों का उपहार या फिर दोहा और पाहुन। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा?
B C, Asha Rani ji B, Rupinder Kaur ji C. Very good. दोहा का उपहार पाहुड़ दोहा का अर्थ है। अगला प्रश्न देखिए, सिद्धों की संख्या राहुल सांकृत्यायन जी ने कितनी मानी है? जल्दी से उत्तर बताएं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परीक्षा में आपसे पूछा भी जा चुका है। सिद्धों की संख्या राहुल सांकृत्यायन जी ने कितनी मानी है? बहुत सारे जो विद्यार्थी हैं ये प्रश्न गलत कर जाते हैं। सिद्धों कितने हैं? सिद्ध कितने हैं? चौरासी हैं, ठीक है। नाथ कितने हैं? नौ हैं, ठीक है। ये याद रखना, नौ नाथ चौरासी सिद्ध। इस तरह से आप दो तीन बार बोलोगे ना, नौ नाथ चौरासी सिद्ध, नौ नाथ चौरासी सिद्ध, ठीक है, आपको याद हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, डोम्बिक गीतिका योगचर्या अक्षर द्विकोपदेश किसके ग्रंथ है? जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? डोम्बी गीतिका योगचर्या अक्षर दिकोपदेश किसके ग्रंथ है? जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? सरहपा, सबरपा, डोम्बिपा या फिर कनप्पा। पैंसठ प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? वेरी गुड, विकल्प नंबर सी डोम्बिपा। अगला प्रश्न देखिए, करा तुर्बर पंचविडाल चंचल चिए पैठो काल पंक्ति के लेखक इनमें से कौन है? कुकरुप्पा, लुईपा, विरूपा या फिर सरहप्पा। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? करा तुर्बर पंचविडाल चंचल चिए पैठो काल, तो इसका सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर बी लुईपा जी का। अगला प्रश्न देखिए, अपभ्रंश भाषा में दव्य स्वभाव प्रयास काव्य ग्रंथ की रचना करने वाला कवि कौन था? लक्ष्मीधर, हेमचंद, देवसेन या फिर शालिभद्र सूरी जी। दब सहाव प्रयास काव्य ग्रंथ की रचना किसने की थी? वेरी गुड, सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर सी देवसेन जी ने। किसने की थी? देवसेन जी ने। अगला प्रश्न देखिए, कोशा वैश्या और स्थूलीभद्र की कथा किस ग्रंथ में वर्णित है? स्थूलीभद्र रास जो कि जीनी धर्म सूरी जी के द्वारा लिखा गया था, चंद्रबाला रास आगसू जी के, नेमिनाथ रासो सुमति गुणी जी के, सही कर लीजिए, कछुली रास प्रज्ञा तिलक। जल्दी से उत्तर बताएं क्या हो जाएगा? वेरी गुड, सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर ए स्थूलीभद्र रास जीनी धर्म सूरी जी में ये कथा वर्णित है, ठीक है। ये आप तीनों भी याद कर लीजिएगा। चंद्रवाला रास किसकी रचना है? आगसू की, नेमिनाथ रास सुमति गुणी जी की और कछुली रास प्रज्ञा तिलक जी की, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, नाथों की संख्या कितनी मानी गई है? नाथों की संख्या कितनी मानी गई है? नौ मानी गई है। सिद्धों की कितनी मानी गई है? चौरासी, ठीक है। सही उत्तर क्या हो जाएगा? विकल्प नंबर डी। अगला प्रश्न देखिए, नाथ पंथ या नाथ संप्रदाय के सिद्ध मत, सिद्ध मार्ग, योग मार्ग, योग संप्रदाय, अवधूत मत एवं अवधूत संप्रदाय नाम से प्रसिद्ध हैं। यह कथन किस विद्वान का है? विकल्प देखिए, आचार्य शुक्ल जी, हजारी प्रसाद द्विवेदी, पीताम्बर दत्त बड़वाल जी या फिर परशुराम चतुर्वेदी। प्रश्न नंबर सत्तर का सही उत्तर चुने। हजारी प्रसाद द्विवेदी, वेरी गुड। दोस्तों जब भी आपको नाथों सिद्धों से संबंधित कोई भी कथन आता है तो 99% क्या होगा? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, ठीक है, क्योंकि ज्यादातर जितने भी कथन दिए गए हैं नाथों और सिद्धों से संबंधित हजारी प्रसाद जी ने बहुत ज्यादा दिए हैं, ठीक है। इसे नोट कर लीजिए, अगर आपको प्रश्न समझ ना आए, ठीक है, उसका उत्तर ना समझ आए तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का तुक्का आप लगा सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, गोरखनाथ जी की रचनाओं शब्दी प्राणी संकली, आत्मबोध आदि का गोरखबानी नाम से संपादन किसने किया था? आपको सीधा प्रश्न आ जाएगा, गोरखबानी नाम से गोरखनाथ जी की रचनाओं का संपादन किसने किया था? डॉक्टर बड़वाल जी, हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य शुक्ल या फिर विश्वनाथ प्रसाद द्विवेदी जी ने। जल्दी उत्तर चुने। वेरी गुड, विकल्प नंबर ए सही चुन रहे हैं डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़वाल जी। अगला प्रश्न देखिए, गुरु महिमा, इंद्रिय निग्रह, वैराग्य कुंडली जागरण आदि का महत्व किस साहित्य में मिलता है? सिद्ध साहित्य, जैन साहित्य, नाथ साहित्य या फिर लौकिक साहित्य? जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? गुरु की महिमा, इंद्रिय निग्रह, वैराग्य कुंडली जागरण। दोस्तों ये अलग-अलग प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है, परीक्षा में, तो इसे सही से कीजिएगा। गुरु की महिमा किसमें, इंद्रिय निग्रह, वैराग्य कुंडली जागरण किसमें माना गया है? नाथ संप्रदाय में, ठीक है, किसमें? नाथ संप्रदाय में। अगला प्रश्न देखिए, नाथ पंथ के प्रवर्तक कौन है? जलंधर नाथ, चुनकर नाथ, भरथरी या फिर गोरखनाथ? जल्दी से सही उत्तर चुने। देखिए दोस्तों, कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अगर नाथ पंथ का जो प्रवर्तक आपसे पूछा जाएगा तो तीन ऑप्शन आपको दिए जाएंगे, हो सकता है उनमें से एक ही ऑप्शन हो, या तो शंकर जी, या तो गोरखनाथ जी, या फिर मच्छेंद्र नाथ जी, ठीक है, ये आपको एक साथ देखने को नहीं मिलेंगे। सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर डी, गोरखनाथ जी। अगला प्रश्न देखिए, नौ लख पातरी आगे नाचे पीछे सहज अखाड़ा, अंजन माही निरंजन भेटिया, पंक्ति किस नाथ की है? जल्दी से बताएं, गोरखनाथ, मच्छेंद्रनाथ, जलंधरनाथ या फिर सरहपा। मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है दोस्तों, एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। नौ लख पातरी आगे नाचे पीछे सहज अखाड़ा, अंजन माही निरंजन भेटिया, किसकी रचना है? जल्दी बताएं, पंक्तियां किसकी हैं?
वेरी गुड, विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा, गोरखनाथ जी की। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए, ठीक है, थोड़ी एनर्जी लेकर आइए अपने आप में। देखिए, हिंदी का प्रथम गद्य लेखक मिश्र बंधुओं ने किसे माना है? जल्दी से बताएं। इंशाअल्लाह खान, गोरखनाथ, गंग कवि या फिर चंद्रवरदई। सभी का उत्तर बी जा रहा है। वेरी गुड। मिश्र बंधुओं ने प्रथम गद्य लेखक किसे माना है? गोरखनाथ जी को। किसे माना है? गुरु गोरखनाथ जी को। Very good answer. अगला प्रश्न देखिए, गारसा दा तासी ने रासो शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से मानी है? जल्दी से उत्तर बताएं। इस बार परीक्षा में आपको इस प्रकार का प्रश्न पूछा जा सकता है, तो आप जो भी आप बुक फॉलो करते हैं वहां पर रासो शब्द का जो अलग-अलग साहित्यकारों ने नाम दिया है उसे अच्छे से याद कर लीजिएगा। सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर डी, राज सुई से। अगला प्रश्न देखिए, रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी का प्रथम महाकवि किसे माना है? रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी का प्रथम कवि किसे माना है? जल्दी से उत्तर बताएं। चंद्रवरदई, हरिऔध, तुलसीदास या फिर जायसी। वेरी गुड, क्या उत्तर हो जाएगा? विकल्प नंबर ए, चंद्रवरदई जी। अगला प्रश्न देखिए, खुमान रासो की रचना किस साहित्यकार ने की है? जल्दी से उत्तर चुने। खुमान रासो की रचना किस साहित्यकार ने की है? शारंगधर, दरपति, दलपति विजय, नरपति नाहल या फिर नल सिंह। जल्दी से उत्तर बताएं। खुमान रासो, वेरी गुड, किसने की है? दलपति विजय जी ने। सारंगधर की कौन सी रचना है? हमीर रासो, ठीक है, हमीर रासो याद रखिएगा, एग्जाम में पिछली बार पूछी गई थी। नरपति नाहल, बीसलदेव रासो, नल सिंह के द्वारा विजयपाल रासो लिखी गई थी। अगला प्रश्न देखिए, कौन सा नाथ योगी स्त्री मोह में फंस गया था जिसका गोरखनाथ जी ने उद्धार किया? बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। विकल्प देखिए, चुनकरनाथ, गोपीचंद, मच्छेंद्रनाथ जी या फिर चौरंगी नाथ जी। वेरी गुड, गुरु गोरखनाथ जी ने अपने गुरु मच्छेंद्रनाथ जी को स्त्री मोह के जाल से बचाया था, ठीक है, किसने बचाया था? चेले ने गुरु को बचाया था, ठीक है, ऐसे आप याद सकते कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, नाथों की सबसे बड़ी कमजोरी उनका रूखापन और गृहस्थ के प्रति अनादर भाव था, यह कथन किस आलोचक का है? रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, शिव कुमार मिश्र या फिर बच्चन सिंह। जल्दी से उत्तर बताएं।
नाथों की सबसे बड़ी कमजोरी उनका रूखापन तथा गृहस्थ के प्रति अनादर भाव था। वेरी गुड। मैंने आपको बताया था ज्यादातर नाथों और सिद्धों से संबंधित जो कथन कहे गए हैं वो किसके द्वारा कहे गए हैं? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के द्वारा। अगला प्रश्न देखिए, आदि काल को अत्यधिक विरोधों और व्यघातों का युग कहने वाले इतिहासकार कौन से हैं इनमें? हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामकुमार वर्मा, धीरेन्द्र वर्मा या फिर बच्चन सिंह जी। जल्दी से उत्तर चुनिए, क्या हो जाएगा? आदि कोल आदिकाल को अत्यधिक विरोधों और व्यघातों का युग किसने कहा है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। किसने कहा है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। अगला प्रश्न देखिए, पृथ्वीराज रासो के कितने संस्करण प्राप्त हुए? दो, चार, पांच या फिर छह? जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? तिरासी में प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? पृथ्वीराज रासो के कितने संस्करण प्राप्त हुए हैं? वेरी गुड, कितने हुए हैं? चार। अगला प्रश्न देखिए, पृथ्वीराज रासो को सुख सुखी संवाद के रूप में रचित मानने वाले आलोचक कौन हैं? हजारी प्रसाद द्विवेदी, शुक्ल जी, ग्रियर्सन जी या फिर मिश्र बंधु। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? पृथ्वीराज रासो को सुख सुखी संवाद के रूप में किसने माना है? सही उत्तर जाएगा विकल्प number A, Hazari Prasad Dwivedi ji. Very good. Bisal Dev Raso के रचना नरपति नाहल ने कब की थी? जल्दी से उत्तर चुने। सभी का उत्तर आ रहा है विकल्प नंबर ए, 1212। Very good. अगला प्रश्न देखिए, चंद्रबरदई कृत हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? चंद्रबरदई जी का पहला प्रथम या महाकाव्य कौन सा था? कौन सा था? पृथ्वीराज रासो था। कौन सा था? पृथ्वीराज रासो। ठीक है, विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, पृथ्वीराज रासो। ठीक है, यहां पर कंफ्यूज करने के लिए पृथ्वीराज विजय भी दिया गया है, तो ये नहीं होगा, कौन सा होगा? पृथ्वीराज रासो। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न रिपीट हुआ है, ठीक है, इसे छोड़ दीजिए। अगला प्रश्न देखिए, जैन साहित्य की सर्वाधिक लोकप्रिय काव्य शैली कौन सी थी? चरित काव्य, रास काव्य, फागु या फिर चंपू काव्य। जल्दी से उत्तर चुने। जैन साहित्य की सर्वाधिक लोकप्रिय काव्य शैली कौन सी थी? विकल्प बी सही उत्तर चुन रहे हैं, विकल्प बी रास काव्य। वेरी गुड। अगला प्रश्न देखिए, रासो ग्रंथ की भाषा क्या थी? रासो ग्रंथ की भाषा क्या थी? प्राकृत, अपभ्रंश, डिंगल पिंगल या फिर ब्रज। वेरी गुड, विकल्प सी सही हो जाएगा, डिंगल पिंगल। अगला प्रश्न देखिए, नल सिंह द्वारा रचित रासो ग्रंथ कौन सा है? नल सिंह के द्वारा लिखा गया रासो ग्रंथ कौन सा है? सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर ए, विजयपाल रासो। अगला प्रश्न देखिए, किस रासो ग्रंथ में आला और उदल नामक दो वीर सरदारों के वीरतापूर्वक युद्ध का वर्णन किया गया है? पृथ्वीराज रासो, परमाल रासो, खुमान रासो या फिर हमीर रासो। जल्दी से उत्तर बताएं क्या हो जाएगा। सभी का उत्तर जा रहा है विकल्प नंबर बी।
परमाल रासो। दोस्तों परमाल रासो की एक कहावत दी गई है, ठीक है, आलाखंड से संबंधित, जो आला उदल की जो भी कहानी सुनता है, ठीक है, या इसे गाता है, तो कहते हैं कि उस पर्सन की कहीं ना कहीं लड़ाई बहुत जल्दी होती है, ठीक है। मतलब इन दोनों की जो आलाखंड में बताया गया है उससे अगर मान लो आप सुनते हो तो आपके अंदर इतना ज्यादा जोश भर जाता है कि आप चाहे सामने दस व्यक्ति क्यों ना खड़े हों, आप उनसे भी भिड़ जाओगे, ठीक है, इस प्रकार कहा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, परमाल रासो का प्रकाशन चार्ल्स इलियट ने किस वर्ष करवाया था? शिल्पा रानी जी बिल्कुल मैं सही बोल रहा हूं, ठीक है। इस तरह की कहानियां प्रचलित हैं। अगर कोई भी आला उदल के बारे में पढ़ता है तो फुल ऑफ जोश में भर जाता है। जल्दी बताएं, चार्ल्स इलियट ने किस व, किस वर्ष करवाया था परमाल रासो का प्रकाशन? बानवेवां प्रश्न है। सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर ए, ठीक है, क्या जाएगा? विकल्प नंबर ए, अठारह सौ पैंसठ ईस्वी, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, आला का गायन किस ऋतु में किया जाता है? इंपॉर्टेंट है, आला का गायन किस ऋतु में किया जाता है? ग्रीष्म, वसंत, शीत या फिर बरसात, ठीक है। कब कराया जाता है? वर्षा ऋतु में, ठीक है, वर्षा ऋतु में इसका गायन किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, आलाखंड के रचयिता जगनिक किस राजा के आश्रित थे? जयचंद, परमार्दी देव, पृथ्वीराज या फिर जयसिंह। आलाखंड के रचयिता जगनिक किस राजा के आश्रित थे? सभी विकल्प बी चुन रहे हैं, परमार देव जी, ठीक है, बिल्कुल सही उत्तर क्या हो जाएगा? विकल्प नंबर बी, वेरी गुड। अगला प्रश्न देखिए, पृथ्वीराज रासो के तीस हजार छंदों का अंग्रेजी में अनुवाद किस लेखक ने किया है? Colonel James Tod, Buhler ji, Suniti Kumar Chatterjee या फिर श्याम सुंदर दास जी। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? बरसात, बिल्कुल बरसात या वर्षा ऋतु वही होगा, विकल्प डी सही था उसका, ठीक है। जो आपको प्रश्न बताया था, आला का गायन किस ऋतु में किया जाता है? बरसात ऋतु में किया जाता है, ठीक है। पिचानवेवां प्रश्न देखिए, पृथ्वीराज रासो के तीस हजार छंदों का अंग्रेजी में अनुवाद किसने करवाया था? कर्नल जेम्स टॉड ने, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक मानने वाले विद्वान कौन से हैं? श्याम सुंदर दास, कर्नल टॉड, रामचंद्र शुक्ल या फिर मिश्र बंधु। एग्जाम में ये प्रश्न पूछा गया है। वेरी गुड, सभी का उत्तर जा रहा है विकल्प नंबर सी के साथ, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी।
अगला प्रश्न देखिए, कयामास वध किस रासो ग्रंथ का प्रसंग है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पृथ्वीराज रासो, बीसलदेव रासो, विजयपाल रासो या फिर परमाल रासो। जाली ग्रंथ भी कहा है, बिल्कुल जाली ग्रंथ कहा है, किसने कहा है ये भी बताएं। पृथ्वीराज रासो को जाली ग्रंथ किसने कहा है ये भी बताएं। वेरी गुड, सही उत्तर जाएगा क्या? कयामास वध पृथ्वीराज रासो में है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, उक्ति व्यक्ति प्रकरण नामक व्याकरण ग्रंथ के रचनाकार कौन है? जल्दी से उत्तर चुने। दामोदर शर्मा, गुणाढ्य या फिर ज्योतिश्वर ठाकुर या फिर रोड़ा कवि। उक्ति व्यक्ति प्रकरण शुक्ल जी ने, ठीक है। उक्ति व्यक्ति प्रकरण किसके द्वारा लिखा गया था? दामोदर शर्मा जी के द्वारा लिखा गया था। अगला प्रश्न देखिए, शिलांकृत कृति राउल बेल के रचयिता कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया है। दामोदर शर्मा, उमापति जी, रोड़ा या फिर जगनिक। बहुत बढ़िया, सभी का उत्तर सही आ रहा है। शिलांकित कृति राउल बेल किसकी है? रोड़ा कवि की। किसकी है? रोड़ा कवि जी की। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सौ की तरफ हम पहुंच चुके हैं। विद्यापति की प्रसिद्ध प्रसिद्धि का प्रमुख आधार ग्रंथ कौन सा है? जल्दी से उत्तर चुने। विद्यापति की प्रसिद्धि का आधार ग्रंथ कौन सा है? पुरुष परीक्षा, लिखनावली, शैव सर्वस्व सार या फिर पदावली। जल्दी से उत्तर चुने। वेरी गुड, विकल्प नंबर डी सभी का आ रहा है सौ नंबर का, बहुत बढ़िया। विकल्प नंबर डी सही हो जाएगा। पदावली किसमें लिखी थी? मैथिली भाषा में लिखी गई थी। बाकी जो ये लिखी गई हैं संस्कृत भाषा में लिखी गई हैं, ठीक है। ये भी विद्यापति की रचनाएं हैं, इन्हें भी अच्छे से नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, आदिकाल में खड़ी बोली, ब्रज भाषा, अरबी फारसी में रचना करने वाला एकमात्र कवि कौन है? खुसरो जी, सरहपा, विद्यापति या फिर मधुकर। बहुत बढ़िया प्रश्न है, एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर ए के साथ अमीर खुसरो जी, ठीक है। आदिकाल में खड़ी बोली, ब्रज भाषा, अरबी फारसी में रचना करने वाले एकमात्र कवि कौन थे? अमीर खुसरो जी। अगला प्रश्न देखिए, कीर्तिलता, कीर्ति पताका, गंगा वाक्यवली रचनाएं किसकी, किस कवि की रचना है? जल्दी से उत्तर बताएं। रत्नाकर, विद्यापति, उमापति या फिर मतीराम। 102 नंबर प्रश्न। विद्यापति जी, वेरी गुड। विद्यापति जी ने कीर्तिलता, कीर्ति पता और गंगा वाक्यावली रचनाएं लिखी थी। कीर्तिलता, कीर्ति पताका अवहट में, गंगा काव्यावली किसमें लिखी थी? संस्कृत में।
अगला प्रश्न देखिए, जयचंद प्रकाश ग्रंथ के रचनाकार कौन है? मधुकर, भट्टकेदार, जगनिक या फिर केशवदास। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? वेरी गुड, वेरी गुड, सभी का उत्तर बिल्कुल सही जा रहा है। विकल्प नंबर बी भट्ट केदार जी, ठीक है, जयचंद प्रकाश लिखी गई थी। अगला प्रश्न देखिए, जय मयंक जस चंद्रिका के रचनाकार कौन है? जय मयंक जस चंद्रिका, देखिए कंफ्यूज करने के लिए आपको इस प्रकार का प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है, वेरी गुड। इसके द्वारा लिखी गई है, मधुकर कवि जी के द्वारा लिखी गई है। अगला प्रश्न देखिए, खालिक बारी, नू सिपर, दो सखुने और पहेलियों के रचनाकार कौन है? एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। अबुल हसन खुसरो, निजामुद्दीन ओलिया, दाऊद या फिर राबिया। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सीधा ही उत्तर दे रहे हैं विकल्प नंबर ए अबुल हसन। खुसरो जी के गुरु जी का नाम क्या था? जल्दी बताएं, खुसरो जी के गुरु का नाम क्या था? आमिर खुसरो जी के गुरु का नाम क्या था? ओलिया गुरु, वेरी गुड, निजामुद्दीन औलिया जी, वेरी नाइस, ठीक है, क्या था? ओलिया जी इनके गुरु थे, ठीक है। आप ये रचनाएं याद कर लीजिएगा, खालिक बारी, नू सिपर, दो सखुने और पहेलियां, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, रणमल छंद किसकी रचना है? श्रीधर, नागार्जुन, सरहपा या फिर देवसेन। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? रणमल छंद किसकी रचना है? ठीक है, तो किसकी रचना है? विकल्प नंबर ए श्रीधर जी की। अगला प्रश्न देखिए, करकंड चरियु नामक जैन कृति के लेखक कौन है? करकंड चरियु नामक जैन कृति के लेखक कौन है? सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर बी मुनि कनकामर जी। अगला प्रश्न देखिए, संस्कृत प्राकृत काव्य कुमारपाल प्रतिबोध के रचयिता कौन है? कल मैंने ये आपको बताया था, कुमारपाल प्रतिबोध के रचयिता भी बताए थे मैंने, ठीक है। विकल्प देखिए, सोमचंद, हेमचंद्र, वररुचि, सोम प्रभ सूरी या फिर जयानक जी। जल्दी से उत्तर चुने। सोम प्रभ सूरी, वेरी गुड, सभी का उत्तर सही जा रहा है, विकल्प नंबर सी सोम प्रभ सूरी जी। अगला प्रश्न देखिए, आदि पुराण महापुराण जस हर चरियु के रचयिता कौन है? स्वयंभू, पुष्पदंत, सरापा या फिर मणिभद्रा। जल्दी बताएं क्या उत्तर हो जाएगा। आदि पुराण महापुराण जस हर चरियु के रचनाकार कौन है? कौन है? पुष्पदंत जी। कौन है? पुष्पदंत जी, विकल्प बी सही हो जाएगा। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और जब वीडियो एंड होगी तो प्लीज़ वीडियो को शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है, जितने भी हिंदी के आपके दोस्त मित्र हैं, ठीक है, ताकि वो भी इस क्लास का लाभ उठा सके। अगला प्रश्न देखिए, दया शब्द का काव्य शब्द अनुशासन प्राकृत व्याकरण के रचयिता कौन है? दया श्रेय काव्य शब्दानुशासन प्राकृत व्याकरण की रचना इनमें से किसने की है? हेमचंद, चिंतामणि, मधुकर या फिर केदार भट्ट जी। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? हेमचंद्र जी, वेरी गुड। क्या उत्तर हो जाएगा? हेमचंद्र जी। अगला प्रश्न देखिए, विद्यापति की किस रचना में शिव सिंह का वर्णन है? कीर्तिलता, पदावली, भूपरिक्रमा या फिर कीर्ति पताका। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? क्या उत्तर हो जाएगा? विकल्प नंबर डी, कीर्ति पताका। अगला प्रश्न देखिए, विद्यापति किस राजा के आश्रित कवि थे? जल्दी से उत्तर चुने, कीर्ति सिंह, गोविंद चंद, रुद्र प्रताप या फिर प्रताप सिंह। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? विद्यापति किस राजा के आश्रित कवि थे? किसके थे? कीर्ति सिंह के। ठीक है, किसके थे? कीर्ति सिंह के। अगला प्रश्न देखिए, हिंदी में नखशिख वर्णन का श्रृंगारिक परंपरा किस ग्रंथ से आरंभ होती है? जल्दी बताएं। हिंदी में नखशिख वर्णन मतलब नाक से लेकर, जो पैरों से लेकर आपके सिर, मतलब पूरी बॉडी से जो श्रृंगारिक परंपरा का वर्णन किया गया था वो किसमें किया गया था? पृथ्वीराज रासो, उपदेश रसायन, संदेश रासक या फिर राउल बेल। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? वेरी गुड, सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर डी, राउल बेल से। अगला प्रश्न देखिए, अभिनव जयदेव, कवि शेखर, दशविधा, खेलन कवि आदि उपाधियां किस कवि को प्राप्त थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया है। जयदेव, विद्यापति, उमापति या फिर पुष्पदंत। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? B B B, very good. क्या उत्तर हो जाएगा? विकल्प नंबर बी, विद्यापति जी। अगला प्रश्न देखिए, असंगत जोड़ा छाटिए। दंगवे पुराण, भीम कवि, वेली किशन, रुक्मणी री, पृथ्वीराज, गाथा सप्तशती हाल या फिर श्रावकाचार चंद्रवरदई। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? तो देखिए दोस्तों, भीम कवि, पृथ्वीराज और हाल, ये तीनों ही सही हैं। श्रावकाचार चंद कवि के द्वारा नहीं लिखी गई, किसके द्वारा लिखी गई ये भी बताएं। श्रावकाचार किसके द्वारा लिखी गई? देवसेन के। कब लिखी गई? 933 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, पद्मावत समय किस ग्रंथ का हिस्सा है? पद्मावत, पृथ्वीराज रासो, बीसलदेव रासो या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? पद्मावती समय किस ग्रंथ का हिस्सा है? सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर बी के साथ पृथ्वीराज रासो। अगला प्रश्न देखिए, आदि काल में मनोरंजन परक रचना करने वाले लेखक कौन है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? विकल्प नंबर डी, कौन है? अमीर खुसरो जी। अमीर खुसरो जी ने आदि काल में मनोरंजन परक रचनाएं लिखी थी। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, नारियों के प्रति निंदा और उपेक्षा भाव किस साहित्य में मिलता है? इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इस टाइप का प्रश्न पूछा गया है। नाथ साहित्य, सिद्ध साहित्य, जैन साहित्य या फिर रासो साहित्य। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? नारियों के प्रति निंदा और उपेक्षा भाव, नाथ। वेरी गुड, क्या उत्तर जाएगा? नाथ साहित्य में। अगला प्रश्न देखिए, स्वयंभू की उस कृति का नाम बताएं जिसमें राम कथा वर्णित है। बहुत बार यह प्रश्न पूछा गया है, स्वयंभू की कृति का नाम बताएं राम कथा जिसमें वर्णित है, कौन सी है? जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? वेरी गुड, विकल्प नंबर ए पौचरयु, ठीक है। बाकी ये स्वयंभू छंद और रिठनेमी चरयु ये भी स्वयंभू जी की ही रचनाएं हैं, ठीक है, इन्हें भी नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, आदिकालीन किस कृति को छंदों का अजायब घर कहा जाता है? जल्दी से उत्तर चुने, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा भी गया है। बीसल देव रासो, परमाल रासो, पृथ्वीराज रासो या फिर रामचंद्रिका। पृथ्वीराज रासो 120 का उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? वेरी गुड, विकल्प नंबर सी पृथ्वीराज रासो। लगे हाथ अब ये भी बता दीजिए कि छंदों का अजायब घर पृथ्वीराज रासो को किसने कहा था? रुपिंदर कौर जी का पहले उत्तर आया है, वेरी गुड। शिव सिंह सेंगर जी ने, किसने कहा था? शिव सिंह सेंगर जी ने। अच्छा, रामचंद्रिका जो लिखी गई थी केशव जी के द्वारा, ठीक है, केशव जी के द्वारा जो रामचंद्रिका लिखी गई थी, इसे भी छंदों का अजायब घर कहा है, किसने कहा है ये भी बताएं। राम स्वरूप चतुर्वेदी, वेरी गुड, किसने उत्तर दिया है ये? Priya Prajapati ji, Deep ji, very good. Rupinder Kaur ji बहुत बढ़िया, गुरमीत कौर जी वेरी गुड। रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर किसने कहा है? राम स्वरूप चतुर्वेदी जी ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस प्रश्न को बिल्कुल भी छोड़िएगा मत, ठीक है, परीक्षा में पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न देखिए, बीसल देव रासो की विरहिणी नायिका कौन है? यह भी प्रश्न काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। नागमती, विद्यापति, संयोगिता या फिर राजमती। जल्दी से उत्तर बताएं क्या हो जाएगा। बीसल देव रातो रासो की विरहिणी नायिका इनमें से कौन सी है? जल्दी से उत्तर चुने। वेरी गुड, सभी का उत्तर डी की तरफ जा रहा है, राजमती जी, ठीक है, राजमती बीसल देव रासो की नायिका है। अगला प्रश्न देखिए, सहजिया संप्रदाय के प्रवर्तक। दोस्तों जितने भी संप्रदाय हैं, ठीक है, जितने भी संप्रदाय हैं, यहां से एक आधा प्रश्न आपको पूछा जा सकता है, तो आप इन सभी प्रश्नों को कर लीजिएगा, ठीक है। नहीं तो आपको मैं एक वीडियो में, जो आगे वीडियो आएंगी उसमें मैं सभी संप्रदायों को भी करवा दूंगा, ठीक है। जल्दी से बताएं, सहजीय संप्रदाय गोरखनाथ, सहजोबाई, सरहपा या फिर कोई नहीं।
जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? वेरी गुड, सभी का उत्तर जा रहा है विकल्प नंबर सी की तरह, सरहपा। अगला प्रश्न देखिए, अध्यात्म रंग के चश्मे, बहुत बढ़िया प्रश्न आया है अब, और ये परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। अध्यात्म रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं। शुक्ल जी ने यह कथन या विषय किसके बारे में कहा था? गीत गोविंद, रामचरितमानस, पद्मावत या फिर विद्यापति की पदावली में। ठीक है, बताएं किसके लिए यह कहा गया है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। रचना कंबोजी सी बता रहे हैं, ठीक है, बाकी सभी डी। वेरी गुड, सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर डी, विद्यापति जी। ठीक है, इनके लिए ये जो शब्द थे शुक्ल जी ने कहे थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, पुस्तक जलहन हत दे चले गज्जन नृप काज, पंक्ति किससे संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। जगनिक, जयानक, बीसल देवरासो या फिर चंद्रबरदई। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? वेरी गुड, प्रश्न देखते ही उत्तर आ गया। वेरी गुड, सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर डी, चंद्रबरदई जी। अगला प्रश्न देखिए, तरवर से एक त्रिय उरी उतरी उतनी बहुत रिजाए, बाप का उसने जो नाम पूछा आधा नाम बताए। बताए किसने ये पंक्तियां लिखी थी? तरवर से एक त्रिया उतरी उतनी बहुत रिझाया, बाप का उससे नाम जो पूछा आधा नाम बताया। किसकी है? सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर बी, आमिर खुसरो जी की। ठीक है, आमिर खुसरो जी की पहेलियों में से ये एक पहेली है। अगला प्रश्न देखिए, एग्जाम में ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है दोस्तों। गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रैन भई चऊ देश। पंक्ति खुसरो जी ने किसके परलोक गमन पर कही थी? जल्दी से उत्तर बताएं। निजामुद्दीन औलिया, सैफुद्दीन महमूद, मोइनुद्दीन या फिर गौरी। जल्दी से उत्तर चुने। वेरी गुड, प्रश्न देखते ही उत्तर सभी बहुत बढ़िया से दे रहे हैं। वेरी गुड, विकल्प ए सही हो जाएगा, निजामुद्दीन औलिया। बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न देखिए, वज्य घोर निशान रान चौहान चहुदिसी पंक्ति किससे संबंधित है? बीसल देव रासो, पृथ्वीराज रासो, परमाल रासो या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? बज्य घोर निशान रान चौहान चहुदिसी, जहां पर चौहान आ जाए तो क्या हो जाएगा? पृथ्वीराज रासो। क्या हो जाएगा? पृथ्वीराज रासो। अगला प्रश्न देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है पंक्तियां दोस्तों। बारह वरिस लो कुकर जीवे अरु तेरा लो जिए सियार, काव्य पंक्ति के रचनाकार कौन है? नल सिंह, चंद्रबरदई, जगनिक या फिर नरपति नाहल। दोस्तों इस प्रकार की पंक्ति सुनते ही बॉडी वाइब्रेट करने लग जाती है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया प्रश्न दिया गया है। बारह बरस लो कुकर जीवे अरु तेरा लो जिए सियार, काव्य पंक्ति के रचयिता कौन है? वेरी गुड, कौन है? विकल्प नंबर सी जगनिक जी। कौन है? जगनिक जी। अगला प्रश्न देखिए, जो जिन शासन भाषियो जो कहिए सारू के रचनाकार कौन है? हेमचंद्र, देवसेन, चंद्रबरदई या फिर शैम्भू। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? जो जिन शासन भाषियो जो कहनु साउ, देवसेन। क्या उत्तर हो जाएगा? वेरी गुड, विकल्प नंबर बी हो जाएगा सही, देवसेन। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, सभी का उत्तर सही है। अगला प्रश्न देखिए, जहां मन पवन न संचराई रवि शशि नाही पवेश, तही बट चित विसाम करु सरेहे करियो उवेश। पंक्तियां किसके द्वारा कही गई थी? लुईपा, कन्हप्पा, कुकरीपा या फिर सरहप्पा। जल्दी से उत्तर बताएं क्या हो जाएगा। वेरी गुड, क्या उत्तर हो जाएगा? विकल्प नंबर डी सरहप्पा। अगला प्रश्न देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भला हुआ जो मारिया बहिनी मारा कंतु, लज्जेज तू वयंसी अड़ जाई भग्गा घरू एंतु। अपभ्रंश की यह रचना किस कवि की है? जल्दी से उत्तर बताएं क्या हो जाएगा। देवसेन, हेमचंद्र, वररुचि या फिर श्रीधर। जल्दी से उत्तर बताएं क्या हो जाएगा। वेरी गुड, सभी का सही उत्तर जा रहा है विकल्प नंबर बी के साथ। हेमचंद्र जी की ये रचना है, पंक्तियां हैं। वेरी गुड। अगला प्रश्न देखिए, पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक मानने वाले विद्वान कौन से हैं? कल भी ये प्रश्न आपको बताया था। पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक मानने वाले कौन हैं? 132वां प्रश्न, हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य शुक्ल जी, श्याम सुंदर दास या फिर कर्नल टॉड। जल्दी उत्तर चुने। हजारी प्रसाद द्विवेदी, वेरी गुड। किसने माना है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने अर्ध प्रमाणिक माना है। शुक्ल जी ने क्या माना है? अप्रमाणिक माना है, ठीक है। कर्नल टॉड ने क्या माना है? प्रमाणिक माना है। अगला प्रश्न देखिए, मनहु कला ससभान कला 1600 वजीय पंक्तियां किस रासो ग्रंथ से संबंधित है? आलाखंड, हमीर रासो, पृथ्वीराज रासो या फिर इनमें से कोई नहीं। मनुहु कला ससभान कला 1600 बजीय पंक्तियां किस ग्रंथ से ली गई हैं?
वेरी गुड, क्या उत्तर हो जाएगा? विकल्प number C Prithviraj Raso. Very nice. अगला प्रश्न देखिए, एक नार एक नार ने अचरज किया, सांप मार पिंजरे में दिया, काव्य पंक्ति के रचयिता। वेरी गुड आंसर दे रहे हैं सभी दोस्तों। ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। सही उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? एक नार ने अचरज किया, सांप मार पिंजरे में दिया। वेरी गुड, सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर डी आमिर खुसरो जी। बहुत बढ़िया उत्तर दे रहे हैं आप सभी। अगला प्रश्न देखिए, गोरखनाथ जी के गुरु कौन थे? गोरखनाथ जी के गुरु कौन थे? कौन थे? मच्छेंद्र नाथ जी। कौन थे? मच्छेंद्र नाथ जी। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर 136, निम्नलिखित रचनाओं को सही क्रम में रखिए, जल्दी से उत्तर बताएं। तो इसका सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर सी खुमान रासो, बीसलदेव रासो, पृथ्वीराज रासो तथा परमाल रासो। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, बारह बरस सो बहत्तर मझारी, जेठ बदी नमी बुध भारी, किस रासो के रचना वर्ष की ओर संकेत करती है? विकल्प देखिए, बीसल देव रासो, परमाल रासो, पृथ्वीराज रासो या फिर विजयपाल रासो। जल्दी से उत्तर चुने। बारह सौ बहत्तर, ठीक है, एक सौ सैंतीस का प्रश्न सही कर लीजिए। वेरी गुड, बारह सौ बहत्तर ये बीसल देव रासो में पंक्ति दी गई है, ठीक है, इसे सही कर लीजिए। एक सौ सैंतीस का क्या हो जाएगा? बीसल देव रासो। अगला प्रश्न का उत्तर दीजिए, आदि काल में बालकनाथ नाम किसे दिया गया है? सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर ए जालंधर नाथ जी को। अगला देखिए, गोरखनाथ जी के हठ योग का प्रभाव किस पर पड़ा था? ठीक है, जल्दी बताएं, गोरखनाथ के हठ योग पर किसका प्रभाव है? पतंजलि, पनीनी, मच्छेंद्र या फिर सरहप्पा। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? गोरखनाथ के हठ योग पर किसका प्रभाव है? वेरी गुड, विकल्प क्या हो जाएगा? विकल्प ए पतंजलि। क्या हो जाएगा? पतंजलि। अगला प्रश्न देखिए, बसंत विलास चौरासी छंदों का काव्य है, तो ये किस प्रकार का काव्य है बताएं? भक्ति काव्य, नीति काव्य, श्रृंगारिक काव्य या फिर वीर काव्य। जल्दी से उत्तर चुने। बसंत विलास चौरासी छंदों का जो काव्य है वह किस प्रकार का काव्य है? प्रश्न नंबर 140। वेरी गुड, क्या उत्तर हो जाएगा? विकल्प नंबर सी श्रृंगारिक काव्य। कौन सा है? श्रृंगारिक काव्य। अगला प्रश्न देखिए, एक सौ इक्यालीसवां प्रश्न है, रघुनाथ चरित हनुमंत कृत भूप भोज उदय जीमी पंक्ति किस ग्रंथ से ली गई है? विकल्प देखिए, परमाल रासो, पृथ्वीराज रासो, बीसलदेव रासो या फिर रामचरित मानस। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा?
रघुनाथ चरित हनुमंत कृत भूप भोज उदय जीमी पंक्ति किस ग्रंथ से ली गई है? तो यह किससे ली गई है? पृथ्वीराज रासो से ली गई है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, शुक्ल जी ने पुरानी हिंदी का नाम दिया था, तो कौन सा नाम दिया था? प्राकृत भाष हिंदी, अवहट, प्राकृत या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? शुक्ल जी ने पुरानी हिंदी को क्या नाम दिया था? क्या नाम दिया था? विकल्प ए सही हो जाएगा, प्राकृत भाष हिंदी। वेरी गुड आंसर सभी का। अगला प्रश्न देखिए, डॉक्टर विनयतोष भट्टाचार्य के अनुसार सरहप्पा का समय क्या है? छह सौ तिरानवे, छह सौ चौदह ईस्वी, छह सौ तैंतीस या फिर सात सौ तैंतीस ईस्वी। सही उत्तर चुनिए, क्या हो जाएगा? विनयतोष भट्टाचार्य के अनुसार सरहप्पा का समय क्या है? सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर सी, 633 ईस्वी विनयतोष भट्टाचार्य जी ने सरहप्पा का समय माना है। अगला प्रश्न देखिए, शुक्ल जी ने जिन 12 ग्रंथों पर ग्रंथों का आधार पर आदि काल को वीर गाथा काल कहा है, उसमें अपभ्रंश की रचनाएं कितनी है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, इन्होंने आदि काल को वीर गाथा काल कहा था, किस आधार पर? 12 ग्रंथों के आधार पर। ठीक है, अब इसमें से अपभ्रंश की कितनी रचनाओं को इन्होंने शामिल किया था? Deep Deep, very good, very good answer. Sanga ji very good, Joshi Kataria ji, Kamboj ji, Poonia ji, Singh साहब, कौर जी वेरी गुड, प्रजापति जी। सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर ए, चार। ठीक है, चार अपभ्रंश की रचनाएं आदिकाल में इन्होंने शामिल की थी। अगला प्रश्न देखिए, कनपठे कनफटे योगी किस पंथ के लोगों को कहा जाता है? इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा भी गया। सिद्ध पंथ, नाथ पंथ, जैन या फिर बौद्ध। जल्दी से उत्तर चुनिए, क्या हो जाएगा? कनफटे योगी, विकल्प B, very good, very good answer, विकल्प बी सही हो जाएगा, नाथ पंथ। बहुत अच्छा आंसर दिया है। अगला प्रश्न देखिए, शंकराचार्य के बाद इतना प्रभावशाली और इतना महिमान्वित भारतवर्ष में दूसरा नहीं हुआ। भारतवर्ष के कोने-कोने में उनके अनुयायी आज भी पाए जाते हैं। भक्ति आंदोलन के पूर्व सबसे शक्तिशाली धार्मिक आंदोलन गोरखनाथ का भक्ति मार्ग ही है। गोरखनाथ अपने युग के सबसे बड़े नेता थे। उपयुक्त कथन किसने दिया है?
शुक्ल जी ने, गियर्सन जी ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी या फिर विनयतोष भट्टाचार्य जी। जल्दी से उत्तर चुने। देखिए, आपको मैंने अभी कुछ समय पहले कहा था कि अगर आपको प्रश्न समझना है तो आपने हजारी प्रसाद द्विवेदी जी को लॉक कर देना है, ठीक है। जब भी आपको नाथों से संबंधित प्रश्न आएगा, हजारी प्रसाद जी को लॉक कर देना है। क्या हो जाएगा? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने ये कथन कहे थे। अगला प्रश्न देखिए, सिद्धों के विषय में कौन सा कथन असत्य है, सत्य नहीं है? ठीक है, जल्दी से बताएं, सिद्धों के विषय में कौन सा कथन सत्य नहीं है? सिद्ध निरीश्वरवादी थे, बिल्कुल थे। सिद्ध नारी भोग में विश्वास रखते थे, रखते थे क्या? जी बिल्कुल रखते थे। सिद्धों की भाषा सांध्य भाषा कहलाई गई, बिल्कुल कहलाई गई। सिद्धों को कनफटा योगी कहा गया, नहीं जी, सिद्धों को नहीं, किसे कहा गया? नाथों को कहा गया। किसे कहा गया था? कनफटा योगी नाथों को कहा गया था। इसलिए सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर डी, क्योंकि यह सिद्धों के बारे में सत्य नहीं है। अगला प्रश्न देखिए, नौ नाथ में शामिल नहीं है, इनमें से बताएं नौ नाथों में कौन से शामिल नहीं है? गोरखनाथ, आदिनाथ, कन्हप्पा या फिर चौरंगीनाथ। देखिए दोस्तों, जहां पर भी नाथ लिखा होता है वो सारे क्या नाथों में आते हैं, जहां पर पा लिखा होता है वो किस में आते हैं? सिद्धों में आते हैं। ठीक है, किस में आते हैं? सिद्धों में आते हैं। तो सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर सी, कन्हप्पा। बहुत बढ़िया दोस्तों, आप सभी ने बहुत बढ़िया यहां तक टाइमिंग स्पेंड की है। लास्ट प्रश्न देखिए, आज के जो सेशन का लास्ट प्रश्न है, और अब उम्मीद करता हूं कि आदिकाल से संबंधित आपको कभी भी कोई भी प्रश्न आएगा आप कभी गलत नहीं करके आओगे। देखिए, जोई जोई पिंडे सोई सोई ब्रह्मांडे, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है। सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? मच्छिंद्रनाथ, गोरखनाथ, सरहप्पा या फिर मणिभद्रम। वेरी गुड, बहुत बढ़िया प्रश्न देखते ही उत्तर चुना है आप सभी ने, गुरु गोरखनाथ जी। दोस्तों ये थे 150 प्रश्न जो कि आदिकाल से संबंधित थे। ठीक है, आप सभी बहुत ही विनम्रता से पूरी क्लास में बने रहे, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा लगा, क्योंकि जो मेरी मेहनत थी आप उसमें भी सहयोग कर रहे हैं और ये आपके परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेगी। सर डेली कितने बजे क्लास होती है? जी 10 बजे होती है। आज थोड़ा टेक्निकल इशू हो गया था कंबोजी, इस कारण से क्लास थोड़ी लेट लग पाई। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आप वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे और इसे शेयर करना मत भूलिएगा। ठीक है, जितने भी हिंदी के आपके साथी हैं प्लीज़ शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इसका फ्री ऑफ कॉस्ट लाभ प्राप्त हो, ठीक है। कोशिश करूंगा कि मैं और ज़्यादा आपसे, आपको और ज़्यादा जितने भी ज़्यादा प्रश्न बन सकते हैं और आदिकाल से संबंधित लेकर आऊं। सर ग्रामर की क्लास कब होगी? बिल्कुल आज ही ग्रामर की क्लास भी शुरू करेंगे, ठीक है। आपको मैं, हमारा साथी तो सभी यही हैं, वेरी गुड दीप दीप जी, कोई बात नहीं, अगर आप जितना शेयर करोगे उतना ही बहुत है, ठीक है। चाहे आप एक पर्सन को कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। दीप जी, पुरुषोत्तम सिंह जी, रचना कंबोज जी, दीक्षा जोशी जी, रुपिंदर कौर, हरजिंदर कौर जी, सेफी गोयल जी, रुपिंदर कौर जी, मंजू बटवाल जी, सोनिया सेतिया जी, अंजू बाला जी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद लाइव क्लास से जुड़ने के लिए। गुरमीत कौर जी, चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।